खबर राइपूर से जहा कुमारी श्यल्चा ने विधायकों के साथ बैठक किया और बैठक कर रहे हैं मंतरी रविंद्र चौबे ने जुआनकारी देते हुए बताया कि सभी विधायकों से खृत्र के बारे में फिट पैक लिया अच्वारा है साथी किस तरह से 2023 की तैयारी की जाएगी इस पर चर्चा की जाएगी साथी बताया कि राइपूर में होने वाले कॉंगर्स के महादिवेशन पर भी चर्चा की जा रही है फिलाल अदिवेशन को लेकर दिशान निदीश दिये कहें वही राम चर्चार रितमानस और राम और रामायन पर होरे रासनीदी पर बयान देते हुए कहाए कि बाटर जिंदा पार्टी के मांसकता ही यही है कि हिंदुस्तान में लगबग लोग राम चर्चार रितमानस और रामायन का गुंगान करते हैं फोर्देश के लगवग लोग सानातन धर्म को मानते हैं . जो सनातन को नहीं मानते हैं , वो भी राम चाह रितमौमार क्रितमानस का अनुस्रान करते हैं . स्वातिक कहा कि मुकेमिठी अर्वपेश पगल हमेशा कहते हैं कि यह प्रदेश यह राम का ननीहाल और यह कोशलिया माता का जनमस्तान ही, इसलिए वहां के कनकन मेरा हम फिराच चते हैं। और यह कोशलिया माता का जनमस्तान है, हमने चन्तुरी में माता काशलिया के गोद में राम जी का भब्य मंदिर बनाया हुआ है। परिपत्स में आने वाले सभी धानमे किस्थानों का उन्यान कर रहे हैं। आदर्णी मुख्यमंत्री जी हम ऐसा कहते हैं कि 36 गड़ के कनकन में राम बिराजे हैं। हर ब्यक्ति के हिरदय में यहां राम बिराजे हैं। मुझे लगता है कि भारती जनता पार्टी की मानसिक्ता लगभग सती ही मानसिक्ता हो गई है। हिंदुस्तान में राम चरित्र मानस, राम जी के चरित्र, रामायन का गुनगान यह हम लोगों के जीवन का हिस्सा है। लगभग, देश के अधिकांस लोग सनातन धर्म को मानने वाले हैं। और जो सनातन को नहीं भी मानने वाले हैं, वो राम चरित्र मानस का अमुसरन करते हैं। और 36 गड़ के बारे में तो हमारे मुख्यमंत्री जी हमेशा कहते हैं, ये राम जी का नमिहाल है, माता कौशिल्या का जन्मिस्थान है, हमने चंदकुरी में माता कौशिल्या के गोद में राम जी का भब्य मंदिर बनाया हुआ है, राम वन गमन परिपत को हम लोग बहुत सबसे बड़ा रास्ता बनने वाला है, हम इस परिपत में आने वाले सभी धानवी किस्थानों का उन्यान कर रहे हैं, आदर्णी मुख्यमंत्री जी हम ऐसा कहते हैं, कि 36 गड़ के कणकण में राम विराजे हैं, हर ब्यक्ति के हिर्दय में यहां राम विराजे हैं, मुझे लगता है कि